Hello everyone, take out your history book, open page number 40, here is chapter 4, Tribal, Dekus and the Vision of a Golden Age यहाँ पर हम Tribal's की Problems के बारे में बात कर रहे हैं, Tribal's की Lifestyle के बारे में बात कर रहे हैं Tribal's वो लोग होते हैं, जो जंगलों में रहते हैं, हम 19th Century के बात कर रहे हैं मतलब की आदिवासी लोग जो होते थे, जो जंगलों में रहते थे, हम उनकी बात कर रहे हैं यहाँ पर Dekus जो आउटसाइडर्स होते हैं, जैसे Britishers हो गया, Germindas हो गया, Foreigners हो गया, उन्हें Dekus बोला जाता है तो Dekus क्या करते थे न, कि जंगल में आके रहने लगते थे, और Tribals के उपर अपना हग जमाते थे, और उनको कंट्रोल करने की कोशिश करते थे तो Tribals के लिए यह सबसे बड़ी दिक्कत थी, और Tribals यह बोलते थे, कि जिस दिन Dekus जंगल से बहार निकल गए, उनके इलाके से बहार चले गए, तो वो दिन The Vision of a Golden Age कहलाएगा यहां भी हम क्या पढ़ रहे थे, How did Tribal Groups live, मतलब Tribals का रहन सेन कैसा था, Tribals कोन सा काम करता था, Tribals खाते कैसे थे, तो यह सब हम पढ़ रहे थे, अभी तक हमने जूम कल्टिवेटर्स पढ़ा है, जूम कल्टिवेटर्स क्या होता है, मतलब की Shifting Cultivation जो करता है, वो लोग क् जंगल का एक जो हिस्सा होता है थोड़ा सा पार, उसको क्लीन करते थे, कैसे क्लीन करते थे? फोरेस्स में बहुत बढ़े बढ़े पेड होते हैं, जिसकी वज़े से सूरज की रोश्नी जमीन तक नहीं आपाती, तो वो लोग क्या करते थे, जो बढ़े बढ़े ट्री उते पीड़ों कार देते थे ता कि सूरज की रोश्नी आपा है फिर अपनी आशим से, मतलब कुलहारी शे को रहा आ पेड़ों को आट देते थे उन पेड़ों को जला देते थे ता कि उस पे सर जू राख व noi शोज़े शा अचिच, बछघा हों फॉर्स के नीचे जो जमीन नीच जो स्वाइल है मिला देते थे ताकि उनके जो स्वाइल हो जाए और बहुत अच्छी हो जाए फिर उसके बाद वो लोग जो सीड होती है जिनके उनको फसल उगानी होती है वो सीड को वहाँ पे फैला देते थे उपर उपर फैला देते थे और फिर उनके बाद जो फसल उग जाती थी तो harvest करके वो दूसरे field में shift हो जाते थे, दूसरे field में मतलब forest के दूसरे हिस्से में चले जाके फिर से यही काम करते थे, इसलिए इसे shifting cultivation बोला जाता है, ओके, तो shifting cultivation में ली हिली एरियास में होता था, नौर्थीस तो central इंडिया के इलाके में shifting cultivation जाता होता था, अब आप page number 40 में आओ, some were hunters and gathers, tribals में कुछ hunters और gathers भी थे, hunters मतलब होता है जानवरों का शकार करना, और gather मतलब होता है खाने को एकटा करना, मतलब की जानवरों का शिकार करना, अपने ले खाना प्रेड्यूस करना, मतलब उन्हीं जानवरों को मार के खाना, और gather का means होता है कि जंगल में इदर उदर घूम के अपने खाने को एकटा करना और खाना, इन मैनी रिज़न, tribal groups lived in hunting animals and gathering forest produce, जो tribal groups होते हैं वो क्या करते हैं, वो चानवरों का शिकार करते हैं, या फिर forest में इदर उदर घूम के अपने खाने को प्रेड्यूस करते हैं, उनके लिए जो जंगल था ना वो उनके लिए बहुत ज्यादा उनके जिन्देगी के लिए क्योंकि वो लोग वहाँ पर सर्वाइफ करते थे, उनको खाना भी वहाँ पर मिल जाता था, The thorns were such a community living in the forest of Orissa, Orissa के जंगल में एक ग्रोप रहता है, जिसका क्या नाम था? Corns. They regularly went out on collection hunts and then divided the meat amongst themselves. वो लोग क्या करते थे? वो लोग रोज जानवरों का शिकार करते थे और जो उनका ग्रोप होता था था ना फूरा Corns का, तो वो लोग उस क्रोप में जो लोग जिस भी जानवर का शिकार करते थे जानवर को काटके अपने में आपस में बाट लेते थे. They ate fruits and roots collected from the forest and cooked food with the oil they extracted from the seed of the saal and mauna. Saal क्या होता है? Saal एक ट्री होता है. Maua क्या होता है? A flower that eaten and used to make alcohol. वो फूल जो हम खा सकते हैं, जो मतलब ट्राइबल्स खाते थे. और उन foods उस flour से वो क्या करते थे? वो एल्कोहल भी बनाते थे. मतलब दारू होती है नो, एल्कोहल उसे बनाते थे. तो वो लोग क्या करते थे? कि उस food को उस flour को वो अपने खाने के लिए भी इस्तमाल करते थे. और उससे क्या करते थे? अल्कोहल भी बनाते थे. जो भी उनको जंगलों से जरी पूटिया मिलती थे. या फिर उनको मेडिसन दवाईया बनाने के लिए जो हर्ब्स चाहिए होते थे. वो सब वो लोग एकटा करते थे. अपने ले भी यूस करते थे. और जाके लोकल मार्केट में भी बेचते थे. जो भी उनको फॉरेस्ट से जो भी प्रोडेक्ट मिलता था, जो भी चीज़े मिलती थे. वो पहले तो अपने ले यूस करते थे, अपने ले इस्तिमाल करते थे, फिर जाके वो मार्केट जो बाजार होते ना जंगल के बाहर, वहाँ पे जाके इन सब चीज़ों को बेचते भी थे. अपने लेडर वर्करण तो अपने लेडर करते थे, तो उनको कुछ फूल की जरवाद होते थे, जो कि जंगल में होते थे, और उन फ्लावर से वो क्या करते थे, उस पर अपने कपड़ों पर कलर चड़ाते थे, मतलब कपड़ों को अलग-अलग करते थे, तो वो फ्लावर से चड़ाते थे, पहले की टाइम पर जो रंग होते है न, जिसे कलर्स हो गए, तो वो किस से बनते थे, फ्लावर से बनते थे, सबकर पिंग कलर का फ्लावर है, तो बहुत सारे पिंग कलर के फ्लावर को त्राइबल्स क्या करते थे उन चीजों को एकटा करके जाके बाहर बाजार में बेशते थे जिसने उनको अर्निंग होती थे अभी हमें यह जानना है कि जो ट्राइबल्स होती थे उनको खाने के चावल या फिर दाल यह सब कहां से मिलती थी वो क्या करते थे कि जो भी जंगल से उनको एकटा करते थे और जो उनके जरुवत की चीज नहीं होती थी वो जाके मार्केट में बेचते थे तो उसके एक्सेंज में उन्हें या तो समान मिलता था या तो पैसे मिलते थे कभी-कभी उनको एक्सेंज में मतलब बदले में समान मिल जाता था या तो कभी-कभी बदले में पैसे मिल जाते थे कभी-कभी क्या होता था कि जो जंगल होता था अगर उसमें कोई चीज उनको नहीं मिलती थी और उनको पैसों की जरुवत होती थे वो क्या करते थे अपने जंगल से बहार निकल कर आज-पास के गाउं में जाकर खेती बाड़ी भी करते थे लोगों किया काम करते थे रोड रास्ते बनाते थे और लोगों की जो लेबर किरी होती है मतलब लोगों के हां नौकरी करना वो सब वो ट्राइबल भी करते थे पैसा गमाने के ट्राइबल पीपल है तो इंप्रीजिंग वॉंडर अराउं इन सर्च अफ वर्क एस लेबर्स जब फॉरेस्ट में कोई चीज उनको नहीं मिलती थी पेचने लायक और फॉरेस्ट में चीजें खताम हो जाती ही तो वो क्या करते थे वो जंगल से बहार निकल का इता होता घ इनको दूसरों के यहां काम करना बिलकुल पसंद नहीं था उनकी इज्जत के खिलाफ था कि वो दूसरों के यहां दूसरों के लिए काम करें तो वो कौन थे बाइगर्स वो थे जो कि Central India इलाके में रहते थे जंगल में और उनको बिलकुल पसंद नहीं था कि वो दूसरों दूसरों के यहां जाकर उनके लिए काम करें. दूसरों के गुलामी करना उनकी इज़त के खिलाफ था. पर वो लोग dependent होते थे और moneylenders पर भी dependent होते थे traders का मतलब वैपारी और moneylenders का मतलब है जिनसे आपने पैसे उधार लियो traders came around the things for the sale and the soul the good से चाया प्राइड़स traders क्या करते थे जो tribal लोग होते थे नो उनको ज्यादा दाम में चीजे बेचते थे क्योंकि वहां पर ट्राइबस की कोई respect नहीं करता था ट्राइबस जंगल में ही रहते थे तो वो लोग क्या करते थे जो वैपारी होते थे बाहर के वो लोग ट्राइबस को ज्यादा दाम में चीजे बेचते थे moneylenders gave loan with which the tribals made their cash needs adding to what they earn जब ट्राइबस को पैसों की बहुत जरुवत होती थी तो वो moneylenders से उधार लेते थे मतलब credit लेते थे तो moneylenders क्या करते थे उनको ज्यादा rate of interest में पैसे देते थे मतलब कि अगर ट्राइबस को 100 रुपे की जरुवत है तो moneylenders से 100 रुपे दिया लेकिन एक महीने बाद जब उन्हें पैसे लोटाने पड़ते है ट्राइबस को तो वो लो 150 या 160 रुपे लोटाने पड़ेंगे क्यों क्योंकि उनको बहुत ज्यादा rate of interest 50% 60% ज्यादा rate of interest में moneylenders ट्राइबस को पैसे देते थे but the interest charge on the loan was usually very high जो interest होता था वो बहुत जादा होता था so for the tribal's market and the commerce often meant debt and poverty इससे ट्राइबस जो होते थे वो गरीब होते जा रहे थे और ज्यादा उधार में नीचे दपते जा रहे थे मतलब कि उनके उपर बहुत जादा उधार आता जा रहा था they therefore came to see the moneylenders and traders as evil outsiders and cause of their mystery तो इसलिए वो moneylenders और जो भी traders होते थे न वो उनके साथ बहुत जादा गलत करते थे क्योंकि उन्हें ज्यादा दाम में चीजे देते थे और moneylenders जो पैसे उनको देते थे जिसकी वज़े से ये वो लोग बहुत जादा दुखी थे और उनकी दुखी का कारण ही यही था कि कि लोग उनके साथ बहुत जादा बहुत जादा बेदबाओ करते हैं उनको जादा पैसों में चीजे देते थे तो ये drivers इन सब चीजों से बहुत जादा दुखी थे ओके आगे का चपने हम नेक्स वीडियो में continue करते हैं thank you